तो मैं गारंटी लेता हूं आप लोगों को डेयरी में कोई फेल नहीं कर सकता अगर आप लोग इस पांच कारण के ऊपर अगर फोकस करते हैं। फिर भी चलो पैसे देकर भी पशु गाभिन नहीं निकलते हैं एक बार में, तो तीन तीन बार एक पशु को प्रेग्नेंट करवाना पड़ता है और एक किसान भाई एक पशु के ऊपर पंद्रह सौ रुपये का खर्चा कर देता है। उसमें डिपेंड करता है जितना ज़्यादा रेट मिलेगा उतना ज़्यादा आप लोगों को फायदा होगा। सारा का सारा जो डेयरी डेयरी फार्मिंग का खेल है वो है दूध के रेट के ऊपर। आप लोग हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा पशुधन, मेरा नाम है संदीप सिंह और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा टॉप फाइव कारण जिसके कारण डेयरी फार्म फेल होते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों के मैंने कमेंट पढ़े हैं, मैं आप लोगों के लिए पिछले तीन साल से अलग अलग डेयरी फार्म पे जाता हूं और वहां की जो इंटरव्यूज़ हैं वो डेयरी फार्मर क्यों सक्सेस हैं वो वीडियो आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूं। फिर भी बहुत सारे लोगों को कमेंट में ऐसे सवाल होते हैं, ऐसे कमेंट्स होते हैं जिनमें वो लोग बताते हैं कि सिर्फ और सिर्फ डेयरी फार्म में नुकसान है। तो क्यों नुकसान होता है ये वो लोग जानने की कोशिश नहीं करते हैं। अगर डेयरी फार्मिंग में नुकसान होता तो इतने सारे लोग, लाखों लोग आजकल हमारे भारत में डेयरी फार्म कर रहे हैं, तो वो लोग डेयरी फार्म बंद कर देते। तो दोस्तों डेयरी फार्मिंग में नुकसान बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए आप लोग ये तो बिल्कुल भूल जाइए कि आप लोगों को डेयरी फार्म में नुकसान होगा। लेकिन नुकसान होता है जो हम गलतियां करते हैं उसके कारण। वो गलतियां क्या हैं, चलिए आप लोगों को मैं वो गलतियां बताता हूँ। सबसे पहले नंबर पर जो बात आती है वो आती है सही पशुओं का चुनाव करना। लोग जल्दबाजी में बिल्कुल ही खराब पशु ले लेते हैं और उसके बाद उनके पशु घर लाने के बाद अच्छे से दूध नहीं दे पाते हैं, तो उनको तरह तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। फिर उनको वो पशु कम कीमत में सेल करने पड़ते हैं, तो इसके चलते भी डेयरी फार्मर को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो आप लोग एक साथ ज़्यादा पशु खरीदने की कोशिश ना करें। आप शुरुआत जब डेयरी फार्मिंग की कर रहे हैं, यदि आपके पास पहले से बिल्कुल भी पशु नहीं है तो आप लोग एक या दो बेस से ज़्यादा ना खरीदें एक टाइम में। क्योंकि जब हम किसी डेयरी फार्म पे जाते हैं और वहाँ पर हम पशुओं को देखते हैं तो आप लोगों को मैक्सिमम दस या बारह पशु दिखाए जाते हैं। तो उनमें से हमें अगर हम पांच पशु खरीदेंगे तो शुरू शुरू के दो तीन पशु तो हम टॉप क्वालिटी के खरीद पाएंगे, लेकिन उसके बाद हमें थोड़ा सा उसमें देखना पड़ेगा कि यार कौन सा सही है कौन सा नहीं है। तो अगर आप लोगों को थोड़ा मन उसमें नहीं हिचक रहा है तो वो पशु आप लोग बिल्कुल भी ना खरीदें, क्योंकि हर एक डेयरी फार्मर जो अच्छे पशु होते हैं उनको सेल करना नहीं चाहता है। तो आप लोग एक बार में कम से कम पशु खरीदने की कोशिश करें। पशु अगर अच्छा खरीदेंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छा इसमें मुनाफा देखने को मिलेगा। और पशु आपको लंबे टाइम तक अपने डेयरी फार्म पे रखना है, तो इसलिए पशु पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें, चाहे आपको पशु खरीदने में एक दो महीने का टाइम लग जाए, ठीक है। और दूसरा जो हमारा कारण है डेयरी फार्म फेल होने का, वो है बिना प्लानिंग के डेयरी फार्मिंग कर लेना।
अब बिना प्लानिंग के कैसे, इसमें काफ़ी सारा आपको प्लानिंग तो हम करते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ हम माइंड प्लानिंग करते हैं कि हाँ ऐसे हमको फ़ायदा होगा, ऐसे कैलकुलेशन लगा लेते हैं मन ही मन में अपन, तो वो सब हमारी फेल हो जाती हैं बाद में। क्यों फेल होती हैं? क्योंकि हमें ऑन फील्ड, फील्ड में जाकर हमें प्लानिंग करनी होती है कि जब मैं पशु खरीद के लाऊंगा तो उनका दूध कहाँ सेल करूंगा। ये चीज़ सबसे ज़्यादा मात खाता है किसान इसमें। पशु खरीद के लिए आता है, पांच पशु खरीद लिए, छः पशु खरीद लिए, अब उनको पता नहीं होता है कि दूध कहाँ सेल करे। जब वो गांव के जो डेयरी है लोकल उसमें सेल करने जाता है तो उसको वो रेट नहीं मिल पाता है जो उसको चाहिए होता है, तो वो आपको नुकसान है। दोस्तों दूध का रेट डेयरी फार्मिंग की एक नींव होता है, उसमें डिपेंड करता है जितना ज़्यादा रेट मिलेगा उतना ज़्यादा आप लोगों को फायदा होगा। सारा का सारा जो डेयरी, डेयरी फार्मिंग का खेल है वो है दूध के रेट के ऊपर। आप लोग ऐसे मान के चलिए कि आपके पास अगर दस लीटर दूध है, ठीक है, और अगर वो दूध चालीस रुपये लीटर जाता है तो चार सौ रुपये होंगे। अगर वही दूध आपका पाँच रुपये ऊपर जाता है एक भैंस का, तो आपके पचास रुपये का उसमें इजाफा हो गया। अगर दस भैंस आपके पास है तो पाँच सौ रुपये का इजाफा आपके पास होगा और पंद्रह हजार रुपये महीने होते हैं पाँच सौ रुपये रोज से, तो पंद्रह हजार रुपये महीने आपकी एकदम पाँच रुपये से पंद्रह हजार रुपये बढ़ जाती है आपकी कीमत दूध से। तो दूध का रेट काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। तो आप लोग पहले से ही प्लानिंग करके पशु के लिए चारा कहाँ से लाएंगे, आपको पहले ही चारा उगाना है डेयरी फार्मिंग खोलने से पहले, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को पशु के फीड की व्यवस्था करनी है। ये नहीं कि जब आप पशु लाएंगे तो कोई भी उटपटांग फीड आप लोग उठा के ले आते हैं, इसलिए आपको ऐसा काम बिल्कुल नहीं करना है, पहले से ऑलरेडी प्लानिंग करनी है। सबसे फर्स्ट आती है आपकी दूध कहाँ सेल करना है, दूसरा है आपका चारा का सिस्टम कि चारा आप लोगों के पास पर्याप्त मात्रा में है या फिर नहीं। तीसरा आपका आता है फीडिंग मैनेजमेंट। फीड अगर आप लोग सही से मैनेज करते हैं तो आप लोग पशुओं को आराम से अपने घर पे रख के सुव्यवस्थित उनका मैनेजमेंट आप कर पाएंगे, ठीक है। तीसरा सिस्टम आता है फेल होने का जो कारण होता है कि सब कुछ बढ़िया चल रहा होता है जब पशु लेके आते हैं हम दो से तीन महीने तक, उसके बाद हम अपन ब्रीडिंग में फेल हो जाते हैं, यानी कि जब पशु गाभिन होता है तब हम लोग उसको गाभिन अच्छे से करा नहीं पाते हैं, पशु आपका हीट में नहीं आता है या फिर हीट में आता है तो मिस हीट उसकी हो जाती है हम लोगों के अनुभव के अभाव के कारण। क्योंकि आजकल जो पशु हीट में आता है तो काफ़ी सारे पशुओं में साइलेंट हीट होती है, इसकी वजह से उनमें बांझपन की समस्या भी हमें देखने को मिलती है। क्योंकि आजकल जब चलो फिर भी आप लोगों ने अगर हीट भी पहचान ली तो ब्रीडिंग में फेल होने का सबसे मेन कारण है कि लोगों को पास बुल कम होते हैं। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता है, एआई जिसे हम बोलते हैं कृत्रिम गर्भाधान। तो कृत्रिम गर्भाधान के कारण ये होता है कि उसके जो सक्सेस रेट है वो गाँव में तो बिल्कुल दस परसेंट से कम है। दस परसेंट पशु गाभिन निकलते हैं एक बार के एआई में। हम जब मैं हम हैं मध्य प्रदेश से, तो हमारे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मिनिमम इसकी कवरेज है। जो डॉक्टर्स लोग होते हैं काफ़ी ज़्यादा पैसे भी ज़्यादा लेते हैं, छः सौ रुपये पाँच सौ रुपये ऐसे लेते हैं एक बीज के।
ठीक है। और सरकारी अस्पताल में जो सीमन मिलता है वो होता है बीस तीस रुपए का। फिर भी चलो पैसे देकर भी पशु गाभिन नहीं निकलते हैं एक बार में, तो तीन तीन बार एक पशु को प्रेग्नेंट करवाना पड़ता है और एक किसान भाई एक पशु के ऊपर पंद्रह सौ रुपये का खर्चा कर देता है और उसको आखिरी में अपने अपने पशुओं को उसके जोटे के पास लेके जाना पड़ता है। तो काफ़ी सारे लोग ऐसे ब्रीडिंग में फेल हो जाते हैं। चौथा जो हमारा कारण आता है वो आता है एक बार में ज़्यादा पशु खरीद के ले आना, ठीक है। तो आप लोग एक बार में ज़्यादा पशु अपने डेयरी फार्म पर खरीद के ना लाएं, क्योंकि ज़्यादा पशुओं का मैनेजमेंट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। क्योंकि देखो, अगर आप लोग पांच पशु लेके आते हैं तो कहने में तो आसान है कि पांच बैच से शुरू किया, लेकिन पांच पशुओं के साथ में उनके पांच बछड़े बछड़ियाँ भी होंगे, तो आपके पास टोटल दस पशु हो जाते हैं। अब मान लो ठंड का सीजन है तो आप लोगों को ठंड से भी बचाना है, ऊपर से उनका फीडिंग का जो मैनेजमेंट है वो भी करना है, फिर आप लोगों को पैसे बचाने भी है फीडिंग में भी, आप लोग अच्छे से फीडिंग भी नहीं करा पाओगे, तो आप लोगों को बछड़े बछड़ियों को भी फीड खिलाना पड़ता है। तो ऐसे आप लोग बिल्कुल दो या तीन पशुओं से डेयरी की शुरुआत करें तो मैं गारंटी लेता हूं आप लोगों को डेयरी में कोई फेल नहीं कर सकता अगर आप लोग इस पांच कारण के ऊपर अगर फोकस करते हैं तो, ठीक है। पांचवा हमारा कारण आता है फेल का कि सब कुछ हो जाता है, चलो डेयरी में आपने पशु भी सही ले लिए, आप लोगों ने प्लानिंग भी कर ली, आप लोगों ने ब्रीडिंग में भी आप लोग सक्सेस हो गए, ठीक है, पशु भी आप लोग कम लेके आए। पांचवा जो हमारा कारण है सही मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट का अर्थ बहुत सारे लोग ऐसे निकालते हैं कि पशुओं के लिए गद्दे बिछाना, पशुओं के लिए एसी लगाना, या फिर तरह तरह की जो कृत्रिम सुविधाएं हैं वो हम पशुओं को देने की कोशिश करते हैं, जबकि आपके पशुओं को नहीं पता कि आप लोगों ने नीचे गद्दे बिछाए हैं, आपके पशुओं को नहीं पता कि आपने उनके लिए कूलर लगाए हैं, एसी लगाई हैं। पशुओं को जो प्राकृतिक जो इन्वायरमेंट है वो देने की कोशिश करें। जैसे कि अगर आप लोग गर्मी का मौसम है तो आप उन्हें अगर अच्छे पेड़ की छाया में अगर बांध देते हैं तो आपका पशु ज़्यादा खुश महसूस करेगा अपने आप को, ठीक है। तीसरे, अब मैनेजमेंट पे जहाँ तक हम बात करें, अगर कोई बंदा बाहर से पशु खरीद के लेके आया है तो वो डायरेक्ट उनको घर पे लाके बांध देता है अपने हिसाब से और एक जगह उनको खाना खिलाने की कोशिश करता है, जबकि हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अगर पशु वहां से दूसरी जगह से लेके आए तो उन्हें खुला वातावरण देने की कोशिश करें। पशु को थोड़े बहुत चार पाँच घंटे के लिए इधर उधर खुला छोड़े, ताकि आप लोग एक बाड़ा बना ले छोटा सा, कि आप लोगों को अगर ठंड का समय है तो सुबह में उनको धूप के लिए छोड़ देना है और अगर गर्मी का मौसम है तो रात के लिए उनको बाहर छोड़ देना है। तो ऐसे आप लोग पशुओं को आसानी से मैनेजमेंट कर पाओगे। कृत्रिम सुविधाएं देने के बजाय आप लोग उन्हें प्राकृतिक एनवायरनमेंट देने की कोशिश करें, जिससे कि आपका पशु बीमार बिल्कुल नहीं होगा। और बीमार से मुझे याद आया, काफ़ी सारे लोगों को डेयरी फार्मिंग में फेल होने का कारण ये होता है कि वो लोग टीकाकरण पे फोकस नहीं करते हैं, वो बिल्कुल भी पशुओं का टीकाकरण नहीं करवाते हैं, जिससे कि अनेक तरह तरह की बीमारियां उनके पशुओं को क्षतिग्रस्त बना देती हैं। तो आप लोगों को ऐसे छोटी छोटी बातें हैं जिनका ध्यान रखना है और आप लोगों को डेयरी फार्मिंग में कोई भी फेल नहीं कर सकता।
काफ़ी सारे लोग ये वीडियो में नहीं बनाता पर मुझे बनाना पड़ रहा है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के सवाल आ रहे थे कि क्या डेयरी फार्मिंग में नुकसान होता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये तो सिर्फ एक नुकसान का सौदा है डेयरी फार्मिंग करना। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डेयरी फार्मिंग में ऐसा बिजनेस है जिसमें आपको दिन के दिन पैसे मिलते हैं। आज दूध सेल किया तो आज ही आप लोग पैसे ले सकते हैं, ठीक है। मैनेजमेंट में आप लोग ये भी ले सकते हैं कि आपका पशु आप लोग लोकल में सेल करने की कोशिश करें, डायरेक्ट अपना दूध ग्राहकों तक पहुंचाए। जो जो लोग हैं पैसे देते हुए भी उनको अच्छा दूध नहीं मिलता है, काफ़ी सारे ऐसे परिवार हैं जो अपने घर पर पशु नहीं रखते हैं, तो आप लोग डायरेक्ट उनसे संपर्क करें और उसके बाद उनको अच्छा दूध उपलब्ध कराएं ताकि आप लोगों को अच्छी कीमत वो देंगे। मुझे उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। एक और बात आप लोगों को मैं बता देता हूँ, ऑल ओवर जो डेयरी का जो सार होता है कि डेयरी फार्म फेल क्यों होते हैं, तो अनुभव। दोस्तों आप लोगों को सबसे ज़्यादा फोकस करना है अनुभव के बारे में। अगर कोई बंदा जिसको डेयरी फार्मिंग का नॉलेज है, अब नॉलेज कैसे होगी, आप लोग अपने आसपास के डेयरी फार्म जो है उन पे जा जाकर देखें, ऐसे लोगों के साथ रहने की कोशिश करें जिनको डेयरी फार्मिंग का नॉलेज हो, तो आप लोगों को नॉलेज भी डेयरी फार्मिंग के प्रति दिन ब दिन बढ़ेगी। हो सके तो आप लोग इसकी ट्रेनिंग ले सकते हैं, पर मुझे लगता है आप लोग अगर थोड़ा बहुत फील्ड में काम करेंगे तो आपको ट्रेनिंग की कोई ज़रूरत नहीं होगी। इसलिए मैं बोलता हूँ कि कम पशुओं से शुरुआत करें ताकि आप लोगों को अनुभव हो जाएगा और आगे जाकर आप अपने डेयरी फार्म को काफ़ी अच्छा सफल डेयरी फार्म बना पाओगे। मैं चाहता हूं कि मेरे किसान भाइयों को बिल्कुल कम समय में अच्छी नॉलेज मिले, जिससे कि उनका नुकसान कम से कम हो और फायदा उनको ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो दोस्तों कमेंट करके बताना वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।